तो फ्रेंट्स क्या होता है सिलाई से जो कपड़े बच जाते हैं हमारे पास इस तरह के चोटे चोटे पीसिस बच जाते हैं तो उनको हम ऐसे ही फैंक देते हैं तो आज मैं आप सब के लिए लेक्या है एक ऐसा बेस्ट रियू जिसे कि आप इस तरह के वेश्ट कपड़ों का इस्तमाल करके प्यार आसा मैट्रस गदा घर में ही बना के तयार कर सकते हैं तो जीरो बजट में आप मैट्रस बना कर एड़ी करेंगे तो चलिए शुरू करते ह तो फ्रेंट्स गदा बनाने के लिए आप कोई भी फैबरिक इस्तमाल कर सकते हैं पूरानी साड़ी दुपटे हैं अगर आपके पास तो आप वो भी इस्तमाल कर सकते हैं उसमें आप लाइनिंग अटेच कर लीजिएगा बस या फिर अगर आपके पास पूरानी बैट सीट है तो आप उसका इस्तमाल भी कर सकते हैं या फिर आप न्यू फैब्रिक का इस्तमाल भी इसमें कर सकते हैं तो फ्रेंट जितनी भी साइस का हमें गदा बनाना उसी के अकोडिंग हमें पीस लेना है तो यह पीस मैंने ले लिया है इस तरह से हम हम इसको खोल लेंगे तो फैब्रिक के ऊपर हम इस तरह से रखेंगे तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं जितनी हमारी इंच्टेप है उसी के बराबर यह हमने पीस लिया है तो अभी इधर से भी हम इसको इस तरह से माप लेते हैं तो फैब्रिक के उपर इस तरह से इंच टेप को हमने रख लिया है और फ्रेंट्स 44 इंच हमने इसकी विर्थ लिया है तो अभी हमें इस पीस को इस तरह से फोल्ड करना है इस तरह से पीस को हमने फोल्ड करके रख लिया है सीधी साइड अंदर की साइड है और उल्टी वाली साइड हमने बाहर की साइड रखी है तो अच्छे से मैं आपको दिखा देती हूँ तो ये पीस हमने कुछ इस तरह से फोल्ड करके रख लिया है तो ये हमारी सीधी वाली स दोनों साइड से लगा लेंगे तो अभी ओपर वाली साइड है इसको हम ऐसे ही रहने देंगे दोनों साइड से लगाने इस साइड और दूसरी वाली साइड तो आप देख सकते हैं दोनों साइड हमने से लगा लिए इसमें इस साइड भी और इस वाली साइड भी तो यह पीस हमारा रेडी हो चुका है तो अभी हम इसको इस तरह से सीधा कर लेंगे तो यह पीस हमने सीधा कर लिया है तो इस तरह का यह पीस हमारा रेडी हो चुका है तो हमारे पास जो waste कपड़े रखे हुए थे उनको हमें इसमें फिल करना है अगर आपके पास पुरानी कोटन है तो आप वो भी फिल कर सकते हैं तो जितने भी waste कपड़े हैं उनको हम one by one इसमें फिल करते जाएंगे तो इस तरह से कपड़ों को फिल करते जाएंगे और साथ साथ इनको हमें सेट भी करते जाना है तो इस तरह से कपड़ों को फिल करते जाएंगे और इस तरह से हम सेट कर लेंगे इनको तो सारे कपड़े हमें इसी तरह से फिल करना है तो आप देख सकते हैं सारे कपड़े हमने फिल कर लिया है अच्छे से सेट कर लिया है इनको तो इस तरह से अच्छे से कपड़ों को सेट करना है तो आप देख सकते हैं सारे कपड़े हमने फिल कर लिया है और अच्छे से सेट कर लिया है तो अब ये open side आप देख रहे हैं इस पर हमें इस तरह से अंदर की side fold करते हुए इस पर पूरे पर सिलाइ लगानी है तो ये हमने सुई और धागा लिया है तो इसकी मदद से हम इसमें सिलाइ लगाएंगे तो इस तरह से अंदर की side fold करते हुए छोटे छोटे टक्स लगाएंगे तो इस तरह से अंदर की साइड फोल्ड करते जाएंगे और इस तरह से हम इसको सिलाई लगाके तयार करेंगे तो बस इस तरह से हम इसको पूरा सिल लेंगे फिनिशिंग के साथ तो जो open side है इसमें हम पूरे में इसी तरह से सिलाई लगा लेंगे तो friends आप देख सकते हैं इस तरह से हमने पूरा इसको सिल लिया है finishing के साथ तो इस तरह से हमें open side पे सिलाई लगानी है तो अभी हमें 33 inch की lines बनाते हुए इसमें सिलाई लगानी है तो अगर आप ऐसे ही सिलाई नहीं लगा सकते हैं तो आप इसमें 3 inch की lines पहले draw कर लीजिए उसके बाद आप simply इसमें सिलाई लगा सकते हैं तो इस तरह से सुई को अंदर की side डालेंगे फिर हम back side इस तरह से धागे को निकालेंगे और इस तरह से अच्छे से पका करते हुए हम धागे को कट कर देंगे तो आप दोनु तरह से सिलाई लगा सकते हैं इसमें सीधे सीधे इस side भी और इस side भी तो हम इस तरह से line बनाते हुए इसमें इस तरह से सिलाई लगाएंगे तो सुई को हम इस तरह से अंदर की side डालेंगे फिर बाहर की side निकालेंगे धागे को अब इस तरह से back side इसको अच्छे से पका करते हुए हम धागे को कट कर लेंगे तो बस इसी तरह से हमें first line पूरी complete करनी है तो आप देख सकते हैं first line हमारी complete हो चुकी है तो बस इसी तरह हमें lines इसमें बनाते जानी है और शिलाई लगाते जाना है इस तरह से सीधे सीधे तो आप देख सकते हैं 3 line हमारी complete हो चुकी है तो बस इसी तरह से हमें इसको पूरा बना के तयार करना है तो बस इसी तरह से हम इसको पूरा complete कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसको पूरे में सिलाई लगा लिए है इस तरह से लाइने बनाते हुए तो आप देख सकते हैं फाइनल लुक इसका तो इस तरह से हमारा जो गदा है वो बनके तयार हो गया है तो चोटी चोटी लाइन्स बनाते हुए ही हमें इसमें सिलाई लगानी है ताकि जो आमने इसमें कपड़े फिल की हैं वो इधर उधर ना हो और अच्छे से हमारे कपड़े इसमें सैट हो जाए तो बड़े टक्स नहीं लगाने हैं चोटी-चोटे टक्स इसमें लगाते हुए इस तरह से हमें इसमें लाइने बनाते जाना है तो finally हमारा जो गद्धा है वो बनके तैयार हो गया है तो इस तरह से इस तरह का गद्दा मैट्रस घर में ही बनाके तयार कर सकते हैं तो अगर आपको इस वख करना है तो आप इसके लिए cover भी बनाके तयार कर सकते हैं और अगर आपको cover की video देखनी है तो आप मुझे comments करके ज़रूर बताईएगा मैं नेक्स्ट वीडियो में आप सब के लिए इस तरह की वीडियो लेकिया होंगी तो फ्रेंड्स वेश्ट कपड़ों को इस्तिमाल करने का यह वाला आइडिया आपको कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक सेर करना मत भूलिएगा और फ्रेंड्स चैनल पर नहीं है तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे इसी तरह की इंट्रेस्टिंग सी वीडियो के साथ थैंक्स वर वाचिंग